खेती करने के टाइम में पहले ही तो आपको करना पड़ेगा जी गड्ढा का। गड्ढा में साइज एक मीटर बाई एक मीटर बाई एक मीटर होना चाहिए। फिर गड्ढा में आपका खाद जो देना है ये दस किलो आपका फार्म यार्ड मैन्योर, फिर उसके साथ चालीस ग्राम नाइट्रोजन, अस्सी ग्राम फास्फोरस, चालीस ग्राम पोटेशियम, ये मात्रा देकर आपको पौधे लगाना है। उसके बाद आपको आएगा जे सघन खेती करेंगे कि कन्वेंशनल खेती करेंगे, उसके अनुपात में आपको इसको रूटस्टॉक के ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे आपका एम नाइन, एम नाइन में सघन खेती करेंगे। हमारे पास एक अच्छा रूटस्टॉक है Pusa apple rootstock one zero one, जो कि आपका सेमी विगरस है और इसमें एप्पल स्कैब का फील्ड रेजिस्टेंट भी है, आपका पाउडर मिल्ड्यू रेजिस्टेंस है, उली एफिड इसका रेजिस्टेंट है, तो इसलिए ये रूस्टॉक, ये रूटस्टॉक आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको करेंगे जे सेकेंड जो है हाइब्रिड वैरायटी, कोई चाहेंगे जो आपका एप्पल स्कैब रेजिस्टेंट वैरायटी हमारा पास है पूसा अमरतारा प्राइड, जो कि रॉयल डिलीशियस के प्राइमर के साथ क्रॉस हुआ था, तो उसको उगा सकता है जहाँ पर एप्पल स्कैब का प्रॉब्लम है। क्योंकि आजकल देखेंगे जो फ्लावरिंग स्टेज है, तो फ्लावरिंग स्टेज में जब है तो पॉलिनेशन का बहुत जरूरी है, तो पॉलिनाइजर प्लांट थर्टी परसेंट होना चाहिए आपका खेतों में, सिंक्रोनाइजेशन फ्लावरिंग ये दोनों होना चाहिए। बाई चांस आपको सिंक्रोनाइजेशन नहीं हो रहा है तो आप मिड टर्म करेक्शन का हिसाब से बुके पॉलिनेशन कर सकते हैं, हैंड पॉलिनेशन कर सकते हैं। फिर आपको खेतों में मधुमक्खी का जो हम एक दो बी हाइव्स पर एकड़ में रिकमेंड करते हैं वो लगा सकते हैं। तो उसके बाद आपको आएगा विंटर में जैसे आपका प्रूनिंग, प्रूनिंग का बहुत जरूरी है क्योंकि प्रूनिंग में आपका स्पार फॉर्मेशन होंगे जिसमें आपका फ्रूटिंग आएगा। इसके मेन जो बीमारी है, देखिए एप्पल स्कैब पहले हट गया था, फिर दोबारा इसमें आ रहा है अभी स्पोराडिक वे में, तो इसलिए आपका एक स्प्रे शेड्यूल होता है, जैसे कि स्कैब के लिए ग्रीन टिप स्टेज में आपका डोडिन स्प्रे करना चाहिए, पिंक बार्ड स्टेज में मैनकोजेब बा स्कोर करिए, पेटल फॉल में कार्बेंडाजिम बा हेक्साकोनाजोल स्प्रे करिए, वॉलनट साइज जो फ्रूट होता है उसमें डोडिन करिए बा मैरियम करिए बा उसके फिर वॉलनट से ट्वेंटी डेज के बाद आप नेटिवो स्प्रे करिए और प्री हार्वेस्ट के टाइम में कैप्टन करिए। ये तो स्कैब के लिए। जैसे प्री मैच्योर लीफ फॉल भी आजकल बहुत प्रॉब्लमेटिक हो रहा है, जब ये थोड़ा डिपेंड करता है टेम्परेचर के ऊपर। बाकी जून में आप प्रिवेंटिव मेजर में बा मैनकोजेब जो तीन ग्राम के हिसाब से, और क्यूरेटिव मेजर में कि नेटिवो करिए। इंटर में कोई ट्रैप लगा के उलिया पीठ को जब अच्छे तरह फेवरेबल कम्युनिकेशन में ऊपर में चढ़ता है उसी टाइम में ट्रैप करके इसको मार।